बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, शिव पार्वती की जय। सभी मित्रों को श्री रामचरितमानस अयोध्या कांड दोहा नंबर एक सौ बावन से पढ़कर सुना रहे हैं, अवश्य श्रवण करें। आज का प्रसंग है दशरथ मरण। मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु से दशरथ अजिर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। कहे प्रणाम कछु कहन ले, सिय भय शिथिल सने। थकित बचन लोचन सजल, पुलक पल्लवित दे। प्रणाम कर सीता जी कुछ कहने लगी थी, परंतु स्नेह बस वे शिथिल हो गई। उनकी वाणी रुक गई, नेत्रों में जल भर आया और शरीर रोमांच से व्याप्त हो गया। तेहि अवसर रघुबर रुख पाई, केवट पारहि नाव चलाई। रघुकुल तिलक चले यही भांति, देखो ठाढ़ कुलित धर छाती। उसी समय श्री रामचंद्र जी का रुख पाकर केवट ने पार जाने के लिए नाव चला दी। इस प्रकार रघुवंश तिलक श्री रामचंद्र जी चल दिए और मैं छाती पर वज्र रखकर खड़ा खड़ा देखता रहा। मैं आपन किम कहो कलेसु, जियत फिरो ले राम संदेशु। अस कहे सचिन बचन रह गयऊ, हान ग्लान सोच बस भयऊ। मैं अपने क्लेश को कैसे कहूँ, जो श्री रामचंद्र जी का ये संदेश लेकर जीता ही लौट आया। ऐसा कहकर मंत्री की वाणी रुक गई, वे चुप हो गए और वे हानि की ग्लानि सोच के बस हो गए। सूत बचन सुनते नर नाहू, पर धरन उर दारुण दाहू। तलफत विषम मोह मन लापा, तलफत विषम मोह मन मापा, माजा मनहु मीन कहु व्यापा। सारथी सुमंत के वचन सुनते ही राजा पृथ्वी पर गिर पड़े। उनके हृदय में भयानक जलन होने लगी, वे तड़पने लगे। उनका मन भीषण मोह से व्याकुल हो गया, मानो मछली को माझा व्याप हो गया, पहली वर्षा का जल लग गया हो। कर बिलाप सब रोवहि रानी, महाविपत किम जाय बखानी। सुन बिलाप दुखहु दुख लागा, धीरजहु कर धीरज भागा। सब रानियां विलाप करके रो रही हैं, उस महान विपत्ति का कैसे वर्णन किया जाए। उस समय के विलाप को सुनकर दुख को भी दुख लगा और धीरज का भी धीरज भाग गया।
मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। भयो कोलाहल अवधयति सुन नृप राउर शोर। विपुल बिहक बन पर्यो निस्मानहु कुलिस कठोर। राजा के रावले रनिवास में रोने का शोर सुनकर अयोध्या में बड़ा भारी कोहराम मच गया। ऐसा जान पड़ता था मानो पक्षियों के विशाल वन में रात के समय कठोर वज्र गिर गया हो। प्राण कंठ कत भयो भुआलो, मन विहीन जन व्याकुल व्यालु। इंद्री सकल विकल भय भारे, जनु सर सर सिज बन बिनु बारे। राजा के प्राण कंठ में आ गए, मानो मणि के बिना सांप व्याकुल मरणासन हो गया हो। इंद्रियां सब बहुत ही विकल हो गई, मानो बिना जल के तालाब में कमलों का वन मुरझा गया हो। कौशल्या नृप दीख मलिना, कौशल्या नृप दीख मलाना, रवि कुल रवि अथयो जिय जाना। उर धर धीर राम महतारे, बोले बचन समय अनुसारे। कौशल्या जी ने राजा को बहुत दुखी देखकर अपने हृदय में जान लिया कि अब सूर्य कुल का सूर्य अस्त हो चला। तब श्री रामचंद्र जी की माता कौशल्या हृदय में धीरज धरकर समय के अनुसार वचन बोली। नाथ समुझ मन करहि विचारू, राम वियोग पयोद अपारू। करन धार तुम अवध जहाजू, चढ़ो सकल प्रिय पथिक समाजू। हे नाथ, आप मन में समझकर विचार कीजिए कि श्री रामचंद्र जी का वियोग अपार समुद्र है, अयोध्या जहाज है और आप उनके कर्णधार खेलने वाले खेने वाले हैं। सब प्रियजन, कुटुंबी और प्रजा ही यात्रियों का समाज है जो इस जहाज का चढ़ा हुआ है। धीरज धरे तो पायहु पारू, नाहि तो बुढ़ी है सब परिवारू। जो जिय धरहि विनय पिय मोरी, रामू लखनु सिय मिली है बहोरी। आप धीरज धरिएगा तो सब पार पहुंच जाएंगे, नहीं तो सारा परिवार डूब जाएगा। हे प्रिय स्वामी, यदि मेरी विनती हृदय में धारण कीजिएगा तो श्री राम लक्ष्मण सीता फिर आ मिलेंगे। मंगल भवन अमंगल हारे, प्रभु दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। प्रिया बचन मृदु सुनत नृप, चितयो आँख उघार, तलफत मीन मलिन जनो सींचत शीतल बार। प्रिय पत्नी कौशल्या के कोमल वचन सुनते हुए राजा ने आँखें खोलकर देखा, मानो तड़पती हुई दीन मछली पर कोई शीतल जल छिड़क रहा हो। धर धीरज उठ बैठ भुआलू, कहु सुमंत कह राम कृपालु, कहा लखनु कहा राम सनेही, कहा प्रिया पुत्र बधु वैदेही। धीरज धरकर राजा उठ बैठे और बोले, सुमंत कहो कृपाल श्री राम कहाँ है, लक्ष्मण कहाँ है, स्नेही राम कहाँ है और मेरी प्यारी बहू जानकी कहाँ है। बिलपत राव बिकल बहु भाते, भय जुग सरिस सिराति न राते। तापस अंध साप सुध पाए, कौशल्य सब कथा सुनाई। राजा व्याकुल होकर बहुत प्रकार से विलाप कर रहे हैं। वो रात युग के समान बड़ी हो गई, बीती ही नहीं। राजा को अंधे तपस्वी श्रवण कुमार के पिता के साप की याद आ गई। उन्होंने सब कथा कौशल्या को कह सुनाई। भयो विकल बरनत इतिहासा, राम रहित धिग जीवन आशा। सो तनु राख करब मैं काहा, जहि न प्रेम पनु मोर निभाहा। उस इतिहास का वर्णन करते करते राजा व्याकुल हो गए और कहने लगे कि श्री राम के बिना जीने की आशा को धिक्कार है। मैं उस शरीर को रख कर क्या करूँगा जिसने मेरा प्रेम का प्रण नहीं निभाया। हा रघुनंदन प्राण प्रीते, तुम बिनु जियत बहुत दिन बीते। हा जानकी लखन हा रघुबर, हा पितु हित चित चातक जलधर। हा रघुबर, हा रघुकुल को आनंद देने वाले मेरे प्राण प्यारे राम, तुम्हारे बिना जीते हुए मुझे बहुत दिन बीत गए। हा जानकी लक्ष्मण, हा रघुबर, हा पिता के चित्त रूपी चातक के हित करने वाले मेघ। मंगल भवन अमंगल हारे, प्रभु से दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। राम राम कहि राम कहे, राम राम कहि राम। तनु परिहरे रघुबर बिरा, राव गयो सुरधाम। राम राम कहकर फिर राम कहकर फिर राम राम कहकर और फिर राम कहकर राजा श्री राम के विरह में शरीर त्याग कर सुरलोक को सिधार गए। जियन मरन फल दशरथ पावा, अंड अनेक अमल जसु छावा। जियत राम विदु बदन निहारा, राम बिरा कर मरन समारा। जीने और मरने का फल तो दशरथ जी ने ही पाया, जिनका निर्मल यश अनेकों ब्रह्मांडों में छा गया। जीते जीतो श्री रामचंद्र जी के चंद्रमा के समान मुख को देखा और श्री राम जी के विरह की निर्मित बनाकर अपना मरण सुधार लिया। शोक विकल सब रोवहि रानी, रूप शील बलु तेज बखानी। करहि बिलाप अनेक प्रकारा, परहि भूमि तल बारहि बारा। सब रानियां शोक के मारे व्याकुल होकर रो रही हैं। वे राजा के रूप, शील, बल और तेज का बखान कर कर के अनेकों प्रकार से विलाप कर रही हैं और बार बार धरती पर गिर गिर पड़ती हैं। बिल पही बिकल दास अरु दासे, घर घर रुदन करहि पुरवासे। अथ यो आज भानुकुल भानु, धर्म अवध गुण रूप निधानु। दास दासीगण व्याकुल होकर विलाप कर रहे हैं और नागर निवासी घर घर रो रहे हैं। कहते हैं कि आज धर्म की सीमा, गुण और रूप के भंडार सूर्यकुल के सूर्य अस्त हो गए। गारी सकल कैकेयहि देई, नयन विहीन कीन जग जेहि। यहि विध बिलपत रैन बिहानी, आए सकल महामुनि ज्ञानी। सब कैकेयी को गालियां देते हैं, जिसने संसार भर को बिना नेत्र का अंधा कर दिया। इस प्रकार विलाप करते रात बीत गई। प्रातः काल सब बड़े बड़े ज्ञानी मुनि आए। मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु से दशरथ अजिर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। तब वशिष्ठ मुनि समय सम कही अनेक इतिहास। शोक निवारो सबहि कर निज विज्ञान प्रकाश। तब वशिष्ठ मुनि समय के अनुकूल अनेक इतिहास कहकर अपने विज्ञान के प्रकाश से सबका शोक दूर किया। तेल नाव भरे नप तनु राखा, दूत बोलाय बहुर यस भाषा। धावहु बेग भरत पहि जाहु, नृप सुध कतहु कहूँ जन काहू।
वशिष्ठ जी ने नाव में तेल भरवा कर राजा के शरीर को उसमें रखवा दिया। फिर दूतों को बुलवाकर उनसे ऐसा कहा, तुम लोग जल्दी दौड़कर भरत के पास जाओ, राजा की मृत्यु का समाचार कहीं किसी से न कहना। इतने कहो भरत सन जाए, गुरु बुलाए पठयो दो भाई। सुन मुनि आय सुधावन धाये, चले बेग बर बाज लजाए। जाकर भरत से इतना ही कहना कि दोनों भाइयों को गुरुजी ने बुलवा भेजा है। मुनि की आज्ञा सुनकर धावन दूत दौड़े, वे अपने बेग से उत्तम घोड़ों को भी लजाते हुए चले। अन्न रथ अवध आरंभ्यो जब ते, कुश गुण होय भरत कहूँ तब ते। देख कहीं रात भयानक सपना, जाग करे कटुकोट कल्पना। जब से अयोध्या में अनर्थ आरंभ हुआ, तभी से भरत जी को अपगुन अपशगुन होने लगे। वे रात को भयंकर स्वप्न देखते थे और जागने पर उन सपनों को कारण करोड़ों अनेकों तरह की बुरी बुरी कल्पनाएं किया करते थे। विप्र जेवाय देह दिय दिन दाना, विप्र जेवाय देह दिन दाना, शिव अभिषेक करें विधि नाना। मांगई हृदय महेश मनाए, कुशल मात पितु परिजन धाई। मांगही हृदय महेश मनाई, कुशल मात पितु परिजन भाई। अनिष्ट शांति के लिए वे प्रतिदिन ब्राह्मणों को भोजन कराकर दान देते थे। अनेकों विधि से रुद्राभिषेक करते थे। महादेव जी को हृदय में मनाकर उनसे माता पिता, कुटुंबी और भाइयों का कुशल क्षेम मांगते थे। मंगल भवन अमंगल हारे, तब से दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। यही विधि सोचत भरत मन धावन पहुँचे आए। गुरु अनुशासन समन सुने चले गणेश मनाए। भरत जी इस प्रकार मन में चिंता कर रहे थे कि दूत आ पहुँचे। गुरु जी की आज्ञा कानों से सुनते ही वे गणेश जी की मना कर चल पड़े। जय सिया।